Hello guys, so most awaited form of Uttarakhand to become an assistant professor. Assistant professor बनने के लिए आ चुका है Uttarakhand का state Eligibility Test. जैसे हम नेट एग्ज़ाम देते हैं उसी तरह से सेट एग्ज़ाम होता है। नेट हमको नेशनल लेवल की एलिजिबिलिटी देता है असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए, सेट हमको स्टेट लेवल की देता है। तो ये लास्ट टाइम Uttarakhand में 2017 में हुआ था और अब होने जा रहा है ये 2024 में, तो लगभग सात सालों के बाद ये एग्ज़ाम हो रहा है। और वो सभी लोग जिन्होंने अपना मास्टर कंप्लीट किया है, M A, M com, M S C या फिर जो फाइनल सेमेस्टर में, वो इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो हम इसका full detail, full syllabus and fees structure वगैरह सिलेबस सब कुछ देखते हैं कि क्या होने वाला है। तो स्टे ट्यून। सो देखिए, इस एग्ज़ाम को कंडक्ट करने जा रहा है Kumaun University Nainital, ठीक हो गया। Kumaun University Nainital इसको कंडक्ट करेगा। तो फीस सबमिशन जो स्टार्ट हो चुका है वो 25 नवंबर से स्टार्ट हो चुका है। लास्ट डेट इसकी 26 नवंबर है। फीस आप 18 दिसंबर तक सबमिट कर सकते हैं और आप अप्लाई कर सकते हैं 20 दिसंबर तक लास्ट, ठीक हो गया। फिर डेट ऑफ एग्जामिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, 7 जनवरी को एग्ज़ाम होने वाला है ये। 1 जनवरी को एडमिट कार्ड आ जाएंगे और अगर आपकी कोई गलती हो जाती है तो आप 18 दिसंबर से 20 दिसंबर तक एडिट भी कर सकते हैं फॉर्म को। फिर उसके बाद हम देख लेते हैं कि कंडीशन एलिजिबिलिटी क्या है। तो अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो आपके मास्टर्स में मिनिमम 55% मार्क्स होने चाहिए और अगर आप रिजर्वेशन कैटेगरी में हैं तो 50% मार्क्स मिनिमम आपके होने चाहिए, ठीक हो गया। फिर उसके बाद हम इसमें रिजर्वेशन की बात अगर कर लें तो अगर आप किसी अदर स्टेट से अप्लाई कर रहे हैं तो आप सिर्फ जनरल कैटेगरी में अप्लाई कर पाएंगे, भले ही आप किसी भी कैटेगरी से हैं। और अगर आप Uttarakhand के हैं तो आपको कैटेगरी रिजर्वेशन मिलेगा। वर्टिकल रिजर्वेशन है यहाँ पर देखिए 19% S C category, 4% S T और 14% है ओ बी सी कैटेगरी का। हॉरिजॉन्टल में वुमेंस रिजर्वेशन 30% है, पी डब्ल्यू डी है, फिर डिफेंस फ्रीडम फाइटर है, एक्स इंडियन आर्मी है और ई डब्ल्यू एस का है। ये टोटल twenty seven subject हैं जिन सब्जेक्ट्स में सेट का एग्ज़ाम कंडक्ट होने वाला है। आप अपने सब्जेक्ट्स इसमें देख लेते हैं, देख सकते हैं सारे ही सब्जेक्ट इंक्लूडेड हैं, 27 सब्जेक्टेड हैं। ये सेंटर होने वाले हैं क्योंकि ये स्टेट एलिजिबिलिटी है, Uttarakhand इसको Uttarakhand में कंडक्ट हो रहा है, Uttarakhand का एग्ज़ाम है, तो ये Uttarakhand के ही इस प्लेसेस हैं जिन एग्ज़ाम सेंटर्स पे एग्ज़ाम होगा। तो आप अपने सूटेबल के अकॉर्डिंग अपना सेंटर सेलेक्ट कर सकते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, अब हम फीस की बात करते हैं तो जनरल कैटेगरी में फ़ीस है 1400 रुपीज़ और अगर आप ओबीसी रिजर्वेशन में हैं या एस सी एस सी मतलब आपको रिजर्वेशन है, so your fees will be eight forty rupees, आठ सौ चालीस रुपये फ़ीस रहेगी आपकी, ठीक हो गया। उसके बाद हम देख लेते हैं कि पेपर का पैटर्न क्या रहने वाला है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि इस पेपर में कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। दूसरा, इसमें दो पेपर होंगे, तीन तीन घंटे के पेपर होंगे। बाकी जगहों में जो सेट एग्ज़ाम होता है वहाँ पे पेपर वन के लिए सिर्फ एक घंटा और पेपर टू के लिए दो घंटे मिलते हैं, लेकिन Uttarakhand में जो सेट होने वाला है इसमें पेपर वन जिसमें सिर्फ पचास क्वेश्चन होंगे उसमें आपको तीन घंटे मिलने वाले हैं और पेपर सेकंड में भी आपको तीन घंटे मिलने वाले हैं। तो सुबह नौ बजे से शाम को चार बजे तक ये एग्ज़ाम चलेगा।
अभी मैं सिलेबस भी इसका डिस्कस करूंगा कि पेपर वन का सिलेबस क्या होगा और पेपर टू का क्या सिलेबस होने वाला है। ठीक हो गया। आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, तो आप W W dot U set online dot co dot in पर जाके अप्लाई कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं। ठीक हो गया। तो डॉक्यूमेंट्स वगैरह देख सकते हैं आप, फ़ोटो साइज़ या आपका कैटेगरी सर्टिफिकेट वाली चीज़ें चीज़ें इसमें लगेंगी, तो उन चीज़ों को आप रेडी रखिएगा फॉर्म भरने से पहले। ठीक है। तो बाकी सारी डिटेल है। अगर आपको सिलेबस चाहिए, पीडीएफ चाहिए, तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल Chemistry ResearcheR से इसको ले सकते हैं, वहाँ पे आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा, अवेलेबल है। अब हम सिलेबस की बात करते हैं, तो Uttarakhand state Eligibility Test जो इसका पेपर वन का सिलेबस होने वाला है, देखिए इसमें क्या क्या है। इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है और टोटल दस टॉपिक हैं, हर टॉपिक से पाँच क्वेश्चन आएंगे। तो पहले ये ब्रीफ सिलेबस है, फिर मैं इसका डिटेल सिलेबस भी दिखाता हूँ। देखिए टीचिंग एप्टीट्यूड है, रिसर्च एप्टीट्यूड है, फिर रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन है, कम्युनिकेशन, फिर है reasoning, logical reasoning, data interpretation है, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी है, people and environment, higher education system, governance, polity and administration. Total ये दस टॉपिक हैं और हर टॉपिक से पाँच क्वेश्चन आएंगे, टोटल फिफ्टी क्वेश्चंस, और हर एक क्वेश्चन दो नंबर का होने वाला है। तो टोटल हंड्रेड मार्क्स का आपका पेपर वन होने वाला है, जिसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। तो इसी पेपर को थोड़ा और सिलेबस को डिटेल में देख लेते हैं। कुछ क्वेश्चंस वगैरह दिए हुए हैं ये यूनिवर्सिटी की ओर से कि ऐसा पेपर आएगा, मतलब आपका, ठीक है, क्वेश्चंस होंगे। आपको अगर ये सब कुछ चाहिए तो आप टेलीग्राम में ले सकते हैं, Chemistry ResearcheR, ठीक है, आप टेलीग्राम में जाके सर्च कर सकते हैं, वहाँ आपको मिल जाएगा। तो हम आगे देखते हैं कि देखिए जो डिटेल सिलेबस होने वाला है, तो बाकी जैसे स्टेट का डिटेल सिलेबस होता है वैसा ही है यहाँ का भी। तो जैसे पेपर वन में जो टीचिंग एप्टीट्यूड है, इसमें देखिए teaching concept, objective, level of teaching क्या होते हैं, लर्नर करेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं, ये सारी चीज़ें इसमें डिटेल में लिखी हुई। देखिए टीचिंग सपोर्ट, फिर रिसर्च एप्टीट्यूड में क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं जहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, कॉम्प्रिहेंशन, कम्युनिकेशन, मैथमेटिकल रीजनिंग में कौन कौन से टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं, लॉजिकल रीजनिंग में क्या क्या पढ़ना है, ठीक है, डाटा इंटरप्रिटेशन में क्या पढ़ना है आपको, आईसीटी में क्या पढ़ना है, then people development and environment में क्या चीज़ें हैं, फिर हायर एजुकेशन सिस्टम में, ठीक है। हर क्वेश्चन के दो मार्क्स है, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। किसी को अगर हिंदी में सिलेबस देखना है तो ये हिंदी में भी देख सकते हैं आप, सिलेबस है, ठीक है। ये मैंने एमपी के उससे ले रखा है, बाकी सिलेबस यहाँ का भी बिल्कुल सेम ही है, ठीक है। तो इस तरह से ये सिलेबस होने वाला है। अब हम बात कर लेते हैं अपने सब्जेक्ट Chemistry के। बाकी सब्जेक्ट का सिलेबस अगर आपको चाहिए, किसी भी सब्जेक्ट का, अगर आप वो जो 27 सब्जेक्ट है उसमें से किसी भी सब्जेक्ट का सिलेबस चाहिए तो आप टेलीग्राम में या मुझे कमेंट कर दें तो मैं आपको टेलीग्राम में वो सिलेबस प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। तो Chemistry का सिलेबस है, बिल्कुल जो सीएसआईआर का सिलेबस होता है वही सेम सिलेबस है, कोई भी इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। ये इनऑर्गेनिक Chemistry है, देन ये देख सकते हैं फिजिकल Chemistry, और उसके बाद फिर ये हो गया आपका ऑर्गेनिक Chemistry, ठीक है। तो ये कंप्लीट डिटेल सिलेबस है। कोई भी अगर आपका डाउट है इसके रिगार्डिंग, मैं क्वेश्चंस भी बनाऊंगा, वीडियोस भी आपकी, तो वो भी आपको हेल्प करेंगे पेपर वन और पेपर टू Chemistry के लिए भी। सो, उसके बाद भी अगर कोई डाउट रहता है आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, और ये पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो आप Chemistry ResearcheR टेलीग्राम से ले सकते हैं। Thank you for watching this.